haryana Congress के प्रदेश अध्यक्ष उदयभान का प्रधानमंत्री मोदी और सीएम मनोहर लाल को लेकर दिया गया आपत्तिजनक बयान लगातार सुर्खियों में है। बयान को लेकर BJP कार्यकर्ताओं ने मोर्चा खोला है और रोष प्रदर्शन किया है। Congress प्रदेश अध्यक्ष का पुतला दहन किया गया। खबर रिपोर्ट के जरिए देखिए। 2024 के चुनाव नजदीक आते ही अब आपत्तिजनक और विवादित बयानों का दौर शुरू हो गया है। जहां एक ओर लोकतंत्र के मंदिर में BJP सांसद रमेश बिधूड़ी की ओर से एक सांसद पर आपत्तिजनक और अमर्यादित भाषा का इस्तेमाल किया गया, तो वहीं दूसरी ओर haryana Congress प्रदेश अध्यक्ष ने भी देश के प्रधानमंत्री और haryana के मुख्यमंत्री पर आपत्तिजनक टिप्पणी कर डाली, जिससे अब haryana की राजनीतिक गलियारे में बवाल मचा हुआ है।
वजह आप सबको भी पता है, आज हॉट टॉक पूरे देश भर में है। जब देश के प्रधानमंत्री जी को अपशब्द कहे जाएंगे, प्रदेश के मुख्यमंत्री जी को अपशब्द कहे जाएंगे, तो जनता जनार्दन उसका विरोध करेगी। अब इनका मानसिक संतुलन बिगड़ चुका है। ये मंचों पे खड़े होते हैं तो सो कॉल्ड नेता इनके देश की जनता को, प्रदेश की जनता को बददुआएं देते हैं, श्राप देते हैं। और आज तो इन्होंने हद ही कर दी। जो अपने आप को देश का प्रधानमंत्री चौकीदार कहता है, जो देश का प्रधानमंत्री अपने वक्तव्य में ये कहते हो कि सारे देश की जनता मेरा परिवार है, और उनके लिए ऐसे अपशब्द बोल देना। और इनका जो मुखिया है, जिसके नेतृत्व में ये चल रहे हैं, जिसका प्रथम चेहरा बना के पप्पू का चल रहे हैं, उसकी स्थिति भी स्पष्ट करें।
दरअसल यमुनानगर में एक कार्यक्रम के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए Congress के प्रदेश अध्यक्ष उदयभान ने एक विवादित बयान दे डाला। इसके बाद उन्होंने हवाला दिया कि उन्होंने कुछ गलत नहीं कहा, जबकि सच्चाई बताई है और अपने शब्दों को वापस लेने से भी इनकार कर दिया। जिसके बाद अब BJP कार्यकर्ता सड़क पर उतरे हैं और Congress प्रदेश अध्यक्ष का पुतला दहन किया है। गुरुग्राम के अग्रवाल धर्मशाला चौक पर BJP के कार्यकर्ताओं ने Congress प्रदेश अध्यक्ष का पुतला फूका और नारेबाजी की।
आज देश की जनता ने ये सोच लिया है कि इनका अब खाना खाली है, अणे खाली हो चुका है इनका, अब इनका कोई कहीं पे वजूद नहीं है, उससे ये बौखलाए हुए हैं, इनको कहीं रिस्पांस नहीं मिल रहा, इनको कहीं स्थान नहीं मिल रहा, तो इनको देश के प्रधानमंत्री जी से, मुख्यमंत्री जी से माफी मांगनी चाहिए और देश की जनता जनार्दन से भी माफी मांगनी चाहिए।
वहीं गुरुग्राम BJP की जिला अध्यक्ष गार्गी कक्कड़ की माने तो चाहे केंद्र हो या फिर प्रदेश हो, जनता Congress को नकार चुकी है, जिससे कांग्रेसी नेता बौखलाहट में हैं और बयान दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश अध्यक्ष उदयभान को तुरंत माफी मांगनी चाहिए। हालांकि गार्गी कक्कड़ से जब रमेश बिधूड़ी वाले बयान के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। Karanjay Singh, total news, Gurugram.